अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome to my channel Aspirants. जैसा कि आपको मालूम है, लास्ट वीडियो में हमने 20th September 2020 वाले GAT का Part 2 डिस्कस किया था और आज हम उसका Part 3 डिस्कस करने जा रहे हैं। Part 1 और Part 2 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जो नए आने वाले स्टूडेंट्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Part 3 में मोस्टली क्वेश्चंस आपको verbal reasoning वाले सेक्शन से मिलेंगे और कुछ क्वेश्चंस हम quantitative reasoning वाले सेक्शन से भी डिस्कस करेंगे। तो ये आपके पास एनालॉजी का क्वेश्चन है, स्टेबल और हॉर्स। अब जो घोड़ों के रखने की जगह होती है उसको स्टेबल कहा जाता है। तो आपके पास पहले नंबर पे एनिमल के रखने की जगह है और दूसरे नंबर पे वही एनिमल होना चाहिए जिसके रखने की जगह है। तो ये वाला रिलेशन आपने ऑप्शंस में फाइंड करना है। अब ए और बी तो किसी सूरत में ठीक नहीं हो सकते क्योंकि ना हम बच्चे प्ले ग्राउंड में नहीं रखते और जो चावल हैं वो हम ग्रैनी में नहीं रखते। ऑप्शन सी और डी में कंफ्यूजन है कि वे कौन सा ठीक है। ऑप्शन सी में आपको देखें बी दिया गया है शहद की मक्खी और हाइव उनके छत्ते को बोलते हैं, और ऑप्शन डी जो है वो एवरी है और उनका बर्ड्स का बताया गया है। अब हमने ये देखना है कि पहले नंबर पे किस चीज़ का जिक्र हो रहा है। पहले नंबर पे उनका लिविंग प्लेस का जिक्र हो रहा है, तो ऑप्शन सी और डी में जो पहले नंबर पे लिविंग प्लेस होगी वो वाला हमारा आंसर होगा। तो परिंदों को एवरी में रखा जाता है, तो ऑप्शन डेल्टा इस केस में करेक्ट होगा, तो आप ऑप्शन डेल्टा को टिक करेंगे। इसमें देखें आपके पास मंगूज है और स्नेक है। जो सेकंड नंबर पे एनिमल है वो फर्स्ट नंबर वाले एनिमल को ईट करता है, मतलब जो सांप है वो नेवले को खाता है। तो आपने ये वाला रिलेशन फाइंड करना है कि सेकंड नंबर वाला एनिमल पहले नंबर वाले एनिमल को खाना चाहिए। अब मिल्क और गोट ये बिल्कुल गलत रिलेशन है, एक दूसरे को ये नहीं खाते। ऑप्शन बीटा चेक करें, फिश और क्रेन, ये वाला ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त है। क्रेन एक वाइट कलर का परिंदा होता है, आबी परिंदा जो समुंदर के आसपास रहता है उसको बोला जाता है। वो समुंदर से मछलियां पकड़ कर खाता है। तो क्रेन और फिश वाला ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त है, तो ऑप्शन बीटा पे आप टिक कर देंगे। ऑप्शन सी चेक करें, वेल और क्रो बिल्कुल गलत है, कौवा कभी भी वेल को नहीं खाता। और ऑप्शन डेल्टा चेक करें, वाटर और स्काई, ये रिलेशन भी बिल्कुल रॉन्ग है। नेक्स्ट आप देखिए इंसुलिन है और डायबिटीज़ है। जो आपके पास डायबिटीज़ के पेशेंट्स होते हैं उनको इंसुलिन की डेफिशिएंसी होती है, तो हम उनको इंसुलिन लगाते हैं। तो इसी तरह ऑप्शन बीटा देखिए, जो ये डिजीज़ लिखी हुई है गॉइटर, इसके जो पेशेंट्स होते हैं उनको आयोडीन की डेफिशिएंसी होती है, तो उनको हम आयोडीन लगाते हैं। अब ये वाली ऐसी एनालॉजी है जो मेडिकल के स्टूडेंट ज़रा ज़्यादा अच्छे से कर सकते हैं, तो अगर आपका मेडिकल बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग है तो आप इसका आंसर कर सकते हैं। तो ऑप्शन बीटा करेक्ट है यहाँ पे।
नेक्स्ट देखिए आपके पास है परसुएड। परसुएड का मतलब ये होता है कि आप किसी की तारीफ़ करें, किसी की सताइश करें, किसी को हौसला दें, किसी की हौसला अफजाई करें। इसका हमने अपोजिट बताना है। तो अपोजिट क्या होगा कि आप किसी को डिस्करेज करें, मतलब उसकी हौसला अफजाई ना करें, उसको और ज़्यादा डिग्रेड करें, तो ऑप्शन बीटा करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपके पास कंक्लूसिव है, इसका आपने एंटोनिम बताना है। कंक्लूसिव का मतलब ये होता है कि आप किसी चीज़ का इख्तिताम कर रहे हैं, कंक्लूजन दे रहे हैं, एंड कर रहे हैं। तो इसका अपोजिट क्या होगा? किसी चीज़ का इख्तिताम करना, अपोजिट क्या होगा? किसी चीज़ को स्टार्ट करना, इनिशिएट करना। तो ऑप्शन बीटा करेक्ट होगा, इनिशिएटिव। नेक्स्ट आप देखिए टेरानाइज है, इसका मतलब ये होता है कि आप किसी पर जबर करें, किसी पर जुल्म करें, किसी को पकड़ लें, किसी को कैद करके रखें। इसका अपोजिट क्या होगा कि किसी को आप आज़ादी दे दें। तो ऑप्शन अल्फा करेक्ट होगा, फ्रीडम। नेक्स्ट देखें आपके पास है गस्टी, इसका आपने एंटोनिम बताना है। गस्टी का मतलब ये होता है कि ऐसा एनवायरनमेंट जिसमें आप पुरसकून ना हो, जिसमें आपको अजीब किस्म की एंजाइटी फील हो, आपको सुकून ना आ रहा हो। तो इसका अपोजिट क्या होगा कि आप अगर सुकून फील करें तो काम इसका ऑप्शन करेक्ट है, तो ऑप्शन अल्फा पे आप टिक करेंगे। नेक्स्ट देखिए आपके पास है कंकॉर्ड। कंकॉर्ड का मतलब ये होता है कि आप किसी के साथ किसी की बात पे एग्री कर रहे हो, और इसका अपोजिट क्या होगा कि आप किसी की बात से अगर डिसएग्री करें तो आपके पास ऑप्शन अल्फा करेक्ट आ जाएगा। यहाँ से आप कुछ quantitative reasoning के क्वेश्चंस देखते हैं। क्वेश्चन पेपर में ये आया था कि find the value of cos A if cos A divided by sine A multiply by tan A is equal to 16। अब यहाँ से देखें आपके पास सबसे पहले जो रिलेशन दिया गया है उसमें हमने tan A की वैल्यू को एक्सपेंड कर दिया है। tan A की वैल्यू आपके पास होती है sine A over cos A, तो उसकी जगह पे हमने sine A over cos A लिख दिया, इज इक्वल टू 16 आ गया। अब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं। जो नीचे कॉस ए है वो डबल फ्रैक्शन के साथ है, तो जब उसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वो न्यूमरेटर में चला जाएगा और साइन और साइन आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे। Cos square A divided by sine square A is equal to 16 आ जाएगा। अब आप दोनों तरफ स्क्वायर रूट्स लीजिए, तो लेफ्ट हैंड साइड पे भी square root, right hand side पे भी स्क्वायर रूट, तो आपके पास स्क्वायर्स कैंसिल हो जाएंगे, तो बाकी बचेगा cos A divided by sine A is equal to 16 का स्क्वायर रूट 4 होता है। अब जो लेफ्ट हैंड साइड पे साइन ए है उसको आप राइट हैंड साइड पे लेके जाएंगे तो वो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो cos A is equal to 4 multiply by sine A.
अब आपको पता है कॉस किन दो क्वांटिटीज का रिलेशन होता है। कॉस जो है वो बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज होता है और साइन किसका होता है, परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज होता है। तो हमने उनके रिलेशंस लिख दिए हैं कि कौन कौन किसका रिलेशन बनता है और साथ में जो फोर है वो एज it is चल रहा है। अब देखें आपके पास इक्वेशन के दोनों साइड पे डिनोमिनेटर में हाइपोटेन्यूज है तो आप उसको कैंसिल आउट कर सकते हैं। तो आप हाइपोटेन्यूज कैंसिल आउट कर देंगे, बाकी आपके पास बचेगा base equals four multiply by perpendicular. इसको आप अगर रीअरेंज करें तो बेस उधर जाके डिवाइड हो जाएगा और जो राइट हैंड साइड पे फोर है वो लेफ्ट हैंड साइड पे आके वो भी डिवाइड हो जाएगा। तो one over four is equal to perpendicular over base. तो यहां से हम कह सकते हैं कि परपेंडिकुलर की वैल्यू वन है और बेस की वैल्यू फोर है। तो अगर आपने हाइपोटेन्यूज फाइंड करना है तो उसका फार्मूला क्या होगा, पाइथागोरस थ्योरम लगा लें। आपके पास four square plus one square whole under root और यहाँ पे आप four square sixteen plus one seventeen under root square आ जाएगा, सेवनटीन स्क्वायर रूट आ जाएगा। तो ये आपके पास हाइपोटेन्यूज की वैल्यू आ गई। आपने किस चीज की वैल्यू फाइंड करनी है, कॉस ए की वैल्यू फाइंड करनी है। कॉस ए आपको पता है क्या होता है, बेस और हाइपोटेन्यूज होता है। बेस आपके पास ऊपर देखें फोर है और हाइपोटेन्यूज आपने अभी फाइंड किया अंडर रूट सेवनटीन है, तो कॉस ए की वैल्यू आपके पास four divided by under root seventeen आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें आपके पास आया है, brother is five years old and his sister is twice his age. ये प्रेजेंट एजेस बताई जा रही हैं कि भाई की एज पांच साल है और जो सिस्टर है एस उसकी एज ब्रदर की एज से डबल है, ट्वाइस मींस टू टाइम्स। तो B is equal to five आ गया और सिस्टर की age two into B, two into five which means ten years. यानी कि अभी जो उनकी प्रेजेंट एजेस चल रही हैं, भाई पांच साल का है और जो बहन है वो दस साल की है। अब हमसे क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है find the age of sister, sister की एज बताएं जब भाई आठ साल का हो जाएगा। अब प्रेजेंट एज पांच है तो जब आठ साल का होगा तो इसका मतलब वो तीन साल बड़ा हुआ है। तो अगर भाई तीन साल बड़ा हुआ है तो बहन भी तीन साल ही बड़ी होगी। तो it means बहन पहले दस साल की थी, वो तीन साल बड़ी होगी, थर्टीन जवाब आ जाएगा। तो आप थर्टीन ईयर्स आंसर को टिक करेंगे। स्टूडेंट इसमें यह मिस्टेक करते हैं कि वो कहते हैं कि जब ब्रदर आठ साल का है तो सिस्टर सोलह साल की उसकी डबल हो जाएगी। हालांकि ऐसा नहीं है, दोनों की एज बराबर बराबर बढ़ रही है। भाई पहले पांच साल का था, आठ साल का हुआ, मतलब तीन साल बड़ा हुआ। अब बहन पहले दस साल की थी, वो भी तीन साल ही बड़ी होगी, तो दस और तीन तेरह साल जवाब आ जाएगा, सिस्टर की age thirteen years. Next question आपके पास पेपर में आया है, if a TV is sold at a price of ninety six hundred then it would gain profit. वो कह रहा है अगर एक टीवी को मैं नाइन्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज का सेल करूं तो मुझे प्रॉफिट होता है। ये नहीं बताया गया कितना होता है, बस इतना बताया गया कि प्रॉफिट होता है। However, if sold in rupees sixty six hundred then it would cause the loss. वो कह रहा है अगर मैं सिक्सटी सिक्स हंड्रेड का सेल करता हूं तो मुझे लॉस होता है, which would be double the profit, और लॉस जो है वो प्रॉफिट का डबल होता है। तो हमें बताएं हमने टीवी परचेज कितना का किया है।
अब आपको पता है कि प्रॉफिट का फार्मूला क्या होता है, purchasing cost minus selling cost. अब परचेजिंग कॉस्ट, प्रॉफिट का फार्मूला होता है, sorry, selling cost minus purchasing cost, उलट बता दिया था मैंने, सॉरी। प्रॉफिट का फार्मूला होता है selling cost minus purchasing cost. अब परचेजिंग कॉस्ट आपके पास होती है, वो हमने फाइंड करनी है, तो उसकी जगह पे आप एक्स अज्यूम कर लेंगे। तो प्रॉफिट की इक्वेशन क्या बनेगी, 9600 माइनस एक्स, इतना प्रॉफिट आएगा। अब लॉस की इक्वेशन क्या होती है, लॉस में होता है purchasing cost minus selling cost. तो परचेजिंग यहाँ पे हमने एक्स अज्यूम किया हुआ है और लॉस के केस में वो कह रहा है कि जो आपके पास सेलिंग कॉस्ट है वो 6600 है, तो एक्स माइनस 6600 ये आपके पास लॉस की इक्वेशन आ जाएगी। और हमें बताया गया है कि लॉस जो है वो प्रॉफिट का 2 टाइम्स है, तो आप लिखेंगे loss is equal to 2 into profit. अब लॉस की जगह पे आप लिख देंगे एक्स माइनस 6600 और प्रॉफिट की जगह पे आप लिख देंगे 9600 माइनस एक्स, ऐसे। अब इस इक्वेशन में आप एक्स के लिए सिंप्लीफाई कर दें, आपके पास आंसर आ जाएगा। हम सिंप्लीफाई करते हैं, देखें x minus sixty six hundred as it is आ गया, 2 को अंदर मल्टीप्लाई किया, 2 इंटू नाइन्टी सिक्स हंड्रेड होता है 19,200 minus two into x, two x हो गया। अब जिस जिस टर्म में एक्स है उसको एक तरफ ले आए और कांस्टेंट टर्म्स दूसरी तरफ ले जाएं, तो टू एक्स इधर आके प्लस टू एक्स हो जाएगा और माइनस सिक्सटी सिक्स हंड्रेड उधर जाके प्लस सिक्सटी सिक्स हंड्रेड हो जाएगा। तो x plus two x is equal to three x हो जाएगा और 19,200 और 6,600 को जमा करेंगे तो 25,800 आ जाएगा। एक्स की वैल्यू के लिए आप एक्स को इधर ही रखेंगे, 3 उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, 25,800 divide by 3, you will simplify, you will get 8600 rupees. इतने का टीवी आपने खरीदा हुआ है। अब हम अगर वेरीफाई करना चाहें तो वेरीफाई भी कर सकते हैं। देखो, देखो 8600 का हमने खरीदा है और अगर हम 9600 का बेचेंगे तो हमें प्रॉफिट होगा, तो प्रॉफिट जो है वो 1000 आया, ठीक हो गया। अब अगर हम 6600 का सेल करते हैं तो हमें लॉस होता है, और कितना लॉस होता है, 2000 का। तो आप इक्वेशन को वेरीफाई भी कर सकते हैं कि लॉस जो है वो प्रॉफिट का डबल है। प्रॉफिट हमें हो रहा है 1000 और लॉस हमें हो रहा है 2000, तो लॉस जो है वो प्रॉफिट का 2 टाइम्स है। इस मीन्स हमने क्वेश्चन को वेरीफाई कर लिया, हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन दिया गया था, add 4 hours 45 minutes, 3 hours 15 minutes and 6 hour 50 minutes. आप सबसे पहले आवर्स को ऐड कर लें, 4 3 और 6 टोटल आपके पास 13 आवर्स आ गए। मिनट्स को ऐड कर लें, आपके पास 45, 15 और 50 मिनट्स ऐड होके टोटल 110 मिनट हो जाएंगे। अब ऑप्शन में कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं था जिसमें यह लिखा होता 13 घंटे 110 मिनट। रीजन क्या है, आपके पास स्टैंडर्ड ये है कि मिनट्स 60 के बाद नेक्स्ट घंटे में कन्वर्ट हो जाते हैं। मीन्स टू से कि कोई भी बंदा अपनी हाइट ऐसे नहीं बताएगा कि मेरी हाइट 5 फुट और 16 इंचेस है, वो कहेगा मेरी हाइट 6 फुट 4 इंचेस है।
स्टैंडर्ड हर चीज़ का होता है कि यूनिट के अकॉर्डिंगली हमने बताना होता है। तो हम 110 मिनट को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं? हम 110 मिनट को लिख सकते हैं एक घंटा और 50 मिनट। अब ये जो एक घंटा है वो हम आवर्स वाले में ऐड कर देंगे तो आपके पास जो फाइनल टाइम आएगा वो 14 घंटे और 50 मिनट आएगा, और ये ऑप्शन में मौजूद है और ये आपका आंसर है 14 आवर्स 50 मिनट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, एजेस वाले चैप्टर में से आया है। Father's age is 4 times the son's age. वो कह रहा है बाप की एज बेटे की एज का 4 गुना है, तो F is equal to four S. F mean father और S mean son. Equation 1 आ गई। इसके बाद देखिए वो कह रहा है 5 इयर्स अगो, पास्ट की बात हो रही है, तो आप बाप की एज से और बेटे की एज से दोनों की एज में से 5-5 साल माइनस कर देंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि पास्ट की बात हो रही है और 5 साल पास्ट की बात हो रही है, तो आप 5-5 दोनों की एज में से माइनस कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप क्या है, राइट साइड को आपने ब्रैकेट में करना है और वो कह रहा है father's age was 7 times age of son, तो आप राइट साइड को 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे। एजेस वाले चैप्टर को इक्वेशंस में कैसे कन्वर्ट करते हैं स्टेटमेंट्स को, तो आप इसके लिए इसी चैनल पे जाएं, एक और वीडियो मैंने बनाई है जिसपे Age problems डिस्कस किए गए हैं डिटेल में, तो वहां आप उसका कॉन्सेप्ट ले सकते हैं। तो ये आपके पास इक्वेशन 2 आ गई। अब आप इक्वेशन 1 से एफ की वैल्यू उठाकर इक्वेशन 2 में सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो एफ की जगह पे फोर एस आ गया, four S minus five is equal to seven S minus thirty five. अब जिस जिस टर्म में एस है उसको एक तरफ ले जाएं और कांस्टेंट टर्म दूसरी तरफ ले जाएं, तो minus five plus thirty five एक तरफ आ गए और seven S minus four S दूसरी तरफ आ गए, तो minus five plus thirty five thirty आ जाएगा और seven S minus four S three S आ जाएगा। यहाँ से आप एस के लिए सिंप्लीफाई करेंगे, थर्टी ओवर थ्री, सन की एज आपके पास 10 साल आ जाएगी। हमने फादर की एज फाइंड करनी है, तो एस की वैल्यू आप इक्वेशन 1 में सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो फोर इंटू टेन, तो फादर की एज आपके पास 40 ईयर्स आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्लॉक वाले चैप्टर से आया है। हमने एंगल बताना है मिनट हैंड और आवर हैंड के दरमियान में अगर आपके पास टाइम 9 बजे हो। अब क्लॉक का फार्मूला आपको पता है क्या होता है, thirty X minus eleven Y upon two. अब इसमें जो एक्स और वाई है, एक्स आपके पास मिनट, आवर हैंड यूनिट होता है और वाई आपके पास मिनट हैंड यूनिट्स होता है। तो 9 बजे में आपके पास आवर हैंड यूनिट्स 9 होंगे और मिनट हैंड यूनिट्स 0 होंगे। 9 बजे को हम यह कह सकते हैं ना कि नौ बजकर जीरो मिनट, तो आप एक्स की जगह पे 9 पुट कर देंगे और वाई की जगह पे 0 पुट करेंगे। जब हम वाई की जगह पे 0 पुट करेंगे तो 11 इंटू टू मल्टीप्लाई होकर वो भी 0 हो जाएगा, तो 30 इंटू नाइन माइनस जीरो, तो 30 इंटू नाइन टू सेवेंटी आ जाएगा। अब स्टूडेंट ये मिस्टेक करते हैं कि 270 को आंसर लगा देते हैं, हालांकि ये ऐसा नहीं है। क्लॉक वाले फार्मूला में एक एडिशनल इंफॉर्मेशन है, एडिशनल कंडीशन है कि अगर आपका आंसर 180 से ज़्यादा आ रहा है तो आप उसको 360 में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो आपके पास आंसर जो है वो 180 से ग्रेटर है तो आप इसको माइनस कर देंगे 360 में से, तो 360 माइनस 270 आपके पास 90 डिग्री आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, प्रोबेबिलिटी वाले चैप्टर से आया हुआ है। आपके पास 900 स्टूडेंट्स हैं एक ग्रुप में और 400 गर्ल्स हैं। हमने प्रोबेबिलिटी बतानी है कि बॉयज़ की प्रोबेबिलिटी कितनी है। तो प्रोबेबिलिटी जिस चीज़ की फाइंड की जा रही होती है उसकी वैल्यू को ऊपर रखते हैं, टोटल वैल्यू को नीचे रखते हैं और आंसर आ जाता है। तो नंबर ऑफ बॉयज़ को हम ऊपर रखेंगे, हमें बॉयज़ नहीं पता तो हम टोटल में से अगर गर्ल्स को निकाल दें तो हमारे पास बॉयज़ आ सकते हैं। तो 900 टोटल है, माइनस गर्ल्स 400 है, उनको निकाल दिया तो 900 माइनस 400 500 आ गया, और नीचे टोटल 900 स्टूडेंट्स हैं तो नीचे 900 आ गया। तो 900 माइनस 400 500 डिवाइडेड बाय 900, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, तो 5 ओवर 9 ये आपके पास बॉयज़ की प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। तो आप 5 ओवर 9 को टिक करेंगे। नेक्स्ट देखें, आपके पास क्वेश्चन है find the value of x if this equation is eleven x minus five is equal to five x plus eleven. बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। देखिए आपके पास सबसे पहले eleven x minus five is equal to five x plus eleven, ये इक्वेशन हमें गिवन है। जिस चीज टर्म में एक्स है उसको एक तरफ ले आए तो फाइव एक्स राइट साइड पे था उसको लेफ्ट साइड पे ले आए, माइनस फाइव एक्स हो गया, और जो माइनस फाइव था उधर जाके प्लस हो जाएगा। तो eleven x minus five x six x हो गया और इलेवन प्लस फाइव सिक्स हो गया। यहाँ से आप एक्स के लिए सिंप्लीफाई करेंगे, सिक्सटीन ओवर सिक्स, टू के साथ कैंसिल होगा, two eight jar sixteen, two two three jar six, तो एट ओवर थ्री आपके पास एक्स का आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके पेपर में आया है, in a small town 15 people own Ford and 12 people own Toyota. वो कह रहा है एक छोटा सा टाउन है जिसमें 15 लोगों के पास फोर्ड गाड़ी है और 12 लोगों के पास टोयोटा गाड़ी है। ठीक हो गया, आगे चलें, आपके पास एफ और टी की वैल्यूज आ चुकी हैं। इफ एफ मीन फोर्ड और टी मीन टोयोटा। नेक्स्ट वो कह रहा है if 11 people own both Ford and Toyota, वो कह रहा है 11 आदमी ऐसे हैं जिन्हों के पास दोनों गाड़ियां हैं, फोर्ड की गाड़ी भी है और टोयोटा की गाड़ी भी है। तो हमें बताएं कितने ऐसे आदमी हैं जिनके पास दोनों में से कोई एक है, फोर्ड है या टोयोटा है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक फार्मूला है, उसको आप नोट कर लें। वो क्या है कि both is equal to individual categories minus either category. ये जनरल फार्मूला मैंने बोला है, वो इधर लिखा नहीं हुआ, आप लिख लें इसको। Both categories is equal to individual categories को ऐड कर देना है माइनस आइदर कैटेगरी। तो यहां पे देखें आपने आइदर कैटेगरी फाइंड करनी है, आइदर फोर्ड आर टोयोटा। तो उसके लिए आप रीअरेंज कर लें, F plus T minus both. यहाँ पे एफ की वैल्यू 15 है, टी की वैल्यू 12 है, और बोथ का यह मतलब है कि जिनके पास एफ और टी दोनों हैं, तो आप बोथ की जगह पे 11 पुट करेंगे, उसके लिए सिंप्लीफाई करेंगे, 15 और 12 27, 27 माइनस 11 आपके पास 16 जवाब आ जाएगा। तो 16 पीपल ऐसे हैं जिनके पास दोनों में से कोई एक गाड़ी है, आइदर फोर्ड आर टोयोटा, इन दोनों में से कोई एक है।
ऐसे क्वेश्चंस को आप वेन डायग्राम से भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन वो ज़रा मुश्किल कॉन्सेप्ट है, स्पेशली उनके लिए जो मेडिकल बैकग्राउंड से आते हैं। तो ये वाला सिंपल फार्मूला है, आप इसको याद रख लें और इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें और आपके पास आंसर आ जाएगा। तो आपने 16 को टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास इनइक्वालिटीज वाले चैप्टर से आया हुआ है। हमने x की वैल्यू बतानी है जबकि रिलेशन है nine minus three x is greater than zero. तो इसमें आप जो वेरिएबल है उसको पहले एक साइड पे ले जाएं, तो माइनस थ्री एक्स जब दूसरी साइड पे जाएगा तो वो पॉजिटिव हो जाएगा, तो आप उसको लिखेंगे nine is greater than three x. अब जो राइट हैंड साइड पे थ्री है उसको जब लेफ्ट पे लेके आएंगे तो वो डिवाइड हो जाएगा, तो nine over three is greater than x, तो नाइन ओवर थ्री का आंसर थ्री आएगा, तो आप लिख सकते हैं three is greater than x. अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है आंसर देने की कि three is greater than x. Inequalities में जब आपने आंसर देना होता है तो वेरिएबल हमेशा पहले बोला जाता है और कांस्टेंट वैल्यू बाद में बोली जाती है, जबकि यहाँ पे कांस्टेंट वैल्यू पहले है और वेरिएबल बाद में है। तो आप इनको रिवर्स कर देंगे। रिवर्स करने से इनइक्वालिटी का साइन रिवर्स हो जाता है। ये प्रॉपर्टी आप नोट कर लें, जब भी इनइक्वालिटी में आप पूरी लेफ्ट हैंड साइड और पूरी राइट हैंड साइड को आपस में इंटरचेंज करते हैं तो इनइक्वालिटी का साइन रिवर्स हो जाता है। कैसे रिवर्स होगा? ऐसे रिवर्स होगा। पहले था three is greater than x, जब रिवर्स करेंगे तो बनेगा x is less than three, तो आपके पास आंसर जो आएगा वो x is less than three आएगा। ये क्वेश्चन पेपर में आया था और इसके ऑप्शन इस तरह लिखे हुए थे, x is less than two, x is less than three, x is less than seven, x is less than minus three, इस तरह करके। तो आपने x is less than three वाले को टिक करना है, वेरिएबल पहले बोलना है, कांस्टेंट वैल्यू बाद में बोलनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, five added three times to a number, the number becomes forty one, find the number. वो कह रहा है अगर आप पांच को ऐड करें किसी नंबर के तीन गुना में तो रिजल्ट फोर्टी वन आता है, हमें बताएं नंबर कितना है। तो फाइव एडेड क्या मतलब, पांच आप ऐड करेंगे, किस में ऐड करेंगे, three times of a number. कोई नंबर हमने एक्स एज्यूम किया, उसका ले थ्री टाइम्स, थ्री एक्स हो गया, उसमें पांच ऐड करना है, तो आप कैसे लिखेंगे, five plus three x, five added three times to a number plus three x, the result, the number becomes forty, जो रिजल्ट आता है फोर्टी वन बन जाता है, तो आप उसको फोर्टी इक्वल टू फोर्टी वन कर देंगे। अब फाइव जब उधर जाएगा तो वो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, three x is equal to forty one minus five, तो forty one minus five thirty six होता है। यहाँ से आपके एक्स के लिए सिंप्लीफाई करेंगे थर्टी सिक्स अपॉन थ्री, तो थर्टी सिक्स अपॉन थ्री को आप सिंप्लीफाई करेंगे, एक्स का आंसर आपके पास ट्वेल्व आ जाएगा, तो आप ट्वेल्व पे टिक लगाएंगे। ये आपके पास Part 3 का लास्ट क्वेश्चन है। आपके पास टोटल अमाउंट दी गई है two nine four five zero zero zero.
ये आपके पास अमाउंट है, आपने ज़कात फाइंड करनी है। अब ज़कात वाले क्वेश्चंस के लिए आपके पास दो ही फार्मूलाज हैं। वो दो फार्मूलाज क्या हैं? अगर आपको ज़कात गिवन है और टोटल अमाउंट पूछी जा रही है, मतलब दूसरी अमाउंट पूछी जा रही है, तो आप 40 से मल्टीप्लाई कर दें। दूसरा फार्मूला क्या है? अगर आपको अमाउंट गिवन है और आपने ज़कात फाइंड करनी है तो आप 40 से डिवाइड कर दें, दैट्स इट। वो 2.5% वाले सीन को याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसमें स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। आप बस इतना याद रखें कि 40 से ज़रब देनी है या 40 पे तकसीम करना है, बस। जब ज़कात फाइंड करनी हो तो 40 पे डिवाइड करते हैं, और जब ज़कात गिवन हो और दूसरी अमाउंट फाइंड करनी हो तो 40 से मल्टीप्लाई करते हैं। तो आपको यहाँ पे ज़कात फाइंड करनी है तो ज़कात का फार्मूला लगाएं 2945000 डिवाइडेड बाय 40। आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे, 0 के साथ 0 कैंसिल और बाकी वैल्यू को आप 4 पे डिवाइड करें तो आपके पास आंसर आ जाएगा 73,625। तो आपके पास ज़कात की अमाउंट इतनी आ जाएगी। This was the third part of the 20th September GAT. Part 1 और 2 के लिंक आपको सेंड कर दी, डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। Thank you for watching full video. Please like, share and subscribe for more past paper data. अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट्स दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।